हाई फ्रेंड्स मैं असे अरकनने जा रहे हैं आलू मसला पूरी आलू मसला पूरी के नाम सुनते ही हम सब के मुँँ में आ जाते हैं पानी और बनाने जाते हैं तो बहुत टाइम लग जाते हैं लेकिन आब आपको लंबा टाइम लगाने की कोई जुर्रत नहीं है क्योंकि आज में बिना आटा गूं थे बिना बेले एकदम परफेक्ट फुले फुले आलू मसाला पुरी बनाना बताएंगे अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मिंबर के साथ जुरूर सेर कीजिए तो आईए फ्रेंड्स देनना करते हुए रेजिपी देख लेते हैं आलू मसाला पुरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी मैदा लिये हैं आप मैदा के बदले में आटा भी ले सकते हैं एक पीस बड़े सेच के उबला हुआ आलू को ग्रेट करके लिए हैं, एड़ कर देंगे आलू देट टेविल स्पून बारिक वाले सुजी लिए हैं, अगर आपके पास मोटे वाले सुजी हैं, तो मिक्सी में थोड़ा सा पीस लिजिए मैदा के साथ आलू और सुजी को अच्छे से मिक्स्ट कर लेंगे, जिससे की सुजी और आलू जो है, वो मैदा के साथ अच्छे से घुल मिल जाए मैंने एक बीटर की मदद से मिक्स्ट कर रही हूं, लेकिन आप चाहें तो हातों से भी मिक्स्ट कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा पानी डालती हुए बैटर बना लेंगे एक साथ ज़्यादा पानी ना डाले बनना बैटर के अंदर लम्स रह जाएगा एक मिडियम थीक बैटर बना के रेडी कर लिए है मैंने बैटर की थीकनेस मैं बाद में दिखा दूंगी एड़ कर देंगे स्वादुन सर नमाक हाप्टी स्पुन जीरा एक टी स्पुन भर के आजवाइन लिए हैं आजवाइन को इस तरीके से मसल के डालेंगे इस तरीके से डालने से आजवाइन का खुस्बू बहुत अच्छे आते हैं और पूरी खाने के बाद गैस भी नहीं होगा एड़ कर देंगे एक टी स्पुन भर के रेड चिली फ्लेक्स मुठी भर बारिक कटी हुई हरा धनिया डालेंगे बैटर के साथ सारे चीजों को अच्छे से मिक्स्ट कर लेंगे सारे चीजे जो हैं बैटर के साथ अच्छे से मिक्स्ट हो चुके हैं अब बैटर को ढखके 15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे, जिसे की सूजी जो है ओ थोड़ा सा फूल जाए बैटर को रेश्ट करते हुए 15 मिनिट हो चुके हैं, अब ढखकन हटाएंगे सूजी फूलने की बाद बैटर देखिए थोड़ा सा थिक हो चुके हैं बैटर के अंदर 6-7 टेविल स्पून के जितना पानी डाल के बैटर को अच्छे से फेट लिए हैं बैटर का थिकनेस देखिए इस तरीके का होनी चाहिए ना तो बहुत ज़्यादा मोटा ना तो बहुत ज़्यादा पतला बस इस तरीके का मेडियम बैटर होनी चाहिए स्पून भरके बैटर लेकर डाल देंगे गरम तेल के अंदर बैटर डालने की बाद बैटर को अपने आप ही तेल के उपर आने देंगे बैटर तेल के उपर आ चुके हैं अब गरम गरम तेल को बैटर के उपर इस तरीके से डालते जाएंगे पूरी जो है देखिए एकदम गुबबारे की तरह फूल चुके हैं अब पूरी को पलट देंगे पूरी के नीचे के तरब देखिए हलका गोल्डन ब्राउन कलर आ चुके हैं अब पूरी को कड़ाई से बहान निकल लेंगे देखिए कितना बड़िया आलू मसाला पूरी बन के रेडी हो चुके हैं और एक पीस बना के दिखा देती हूँ एक बार इस तरीके से बने हुई आलू मसाला पूरी को घर में जुरूर बनाईए और मुझे कमेंट करके जुरूर बताना कि आपके बने हुई आलू मसाला पूरी के रेसिपी कैसे बने हैं खाईए खिलाईए और इंज़ाई कीजिए थेंक्स पर वाचिंग